तो शेयर अगर मैं फोरफीचर की बात करने जा रहा हूं तो ये ना दो तरीके के शेयर फोरफीचर होते हैं बेसिकली, क्योंकि पहले बताता तो शायद क्लियर नहीं होता। एक ऐसा जो कि इशू किया गया हो ओरिजिनली, सर इशू किया गया हो ओरिजिनली का मतलब अभी जितने भी देखे वहां प्रीमियम इन्वॉल्व था क्या? नहीं। वो शेयर जो अगर शेयर इशू हो एट पार, तो एट पार वाला कॉन्सेप्ट हम डन कर चुके हैं, जितने भी एग्जांपल देखा डन हो गया। उसके बाद एक कॉन्सेप्ट आता है हमारा इसी के अंदर, that is issue at premium. Issue at premium, issue at premium वाले की अगर हम बात करते हैं तो वो अभी हमें सीखना बाकी है। दोनों में फर्क है कि अगर आपने इशू पार पे किया था तो उसका ट्रीटमेंट, ट्रीटमेंट सेम रहना है, लेकिन कुछ एक एंट्री थोड़ा सा अलग हो जाता है, उसको देखेंगे हम। तो अगर हम इसकी बात करें इशू एट प्रीमियम की, तो sir issue at premium, share issue at premium, इसको तीन या चार केसेस बना के करेंगे, ठीक है ना, तीन या चार केसेस बना के करेंगे। केस नंबर वन, फिर वहां मैं लिखूंगा, मान लो हमारा शेयर है टेन प्लस टू, तो दो रुपए क्या हो गया, प्रीमियम हो गया। हर किसी को पता है कि भैया प्रीमियम ऐसे ही होता है। इसके बाद अगर हम आगे देखें तो आगे हो गया हमारा पांच रुपए, तीन रुपए और ये हो गया हमारा चार रुपए, कुछ ऐसे बना। अब कुछ भी नहीं बोला हो तो आप अच्छे से जानते हो कि प्रीमियम कहाँ होना चाहिए, अलॉटमेंट पे। कुछ भी ना बोला हो तो ये एक रुपए इसका रहा होगा share capital और यहाँ पे दो रुपए बन गया होगा sir that is security premium. पहले तो ये चार्ट आपको समझ में आ जाना चाहिए क्लियर। अब देखिए मिस्टर राम, मिस्टर राम, ठीक है, मैं थोड़ा सा क्वेश्चन और बड़ा कर देता हूं ताकि मुझे सारे एक ही एग्जांपल से मैं सारे क्वेश्चन करा पाऊं आपको। थोड़ा सा चेंजेस कर रहा हूं मैं यहाँ पे, ठीक है ना, ताकि मैं एक ही से करवा पाऊं, मुझे बस लेंथ डिटेल बढ़ानी है। आ, दो रुपए और तीन रुपए, कितने बच गए, दो, यही बचा ना, तीन दो पाँच और पाँच दस और दो बारह, ठीक है। बट सर यहाँ पे तो बात बन नहीं पाएगी, तो एक काम करते हैं ना, इसको इधर इसको इधर शिफ्ट कर देते हैं, इधर दो कर देते हैं, इधर पाँच, ठीक है। अब यहाँ पे देखा जाए तो इसको डिटेल ले जाओ तो सिक्योरिटी प्रीमियम का पैसा जो होगा वो दो रुपये होगा एंड share capital का पैसा होगा वो होगा तीन रुपये, ठीक है। इसके बेसिक्स एंट्री जितने भी होती है, bank account debit to share application, share application to equity share capital, वो सारी एंट्री आपके दिमाग में होना चाहिए इसको सीखने के लिए। अब मिस्टर राम जो है ये क्या करते हैं कि ये फेल हो गए, सपोज करो यहाँ पे, ठीक है, कहाँ पे फेल हुए, फर्स्ट कॉल पे, और टू बी कंटिन्यू फिर यहाँ भी फेल हो गए। इसकी जनरल एंट्री करनी है शेयर फोरफीचर की। तो यहाँ शेयर फोरफीचर की बात करें तो sir equity share capital account debit हो जाएगा। Equity share capital account debit में कितने हो जाएंगे पूरे, अगर दस देखा जाए तो प्रीमियम का पैसा तो इक्विटी शेयर में नहीं आता। इसका मतलब यहाँ पे अगर मैं इनके पास शेयर मान लूँ कि यहाँ पे मान लो सौ शेयर है इनके पास, तो मैं करूँगा हंड्रेड मल्टीप्लाई बाय दस, दैट इज एक हजार। टू आपका शेयर फोरफीचर, फोरफीचर जितने पैसे उन्होंने दे दिए वो सारा फोरफीचर हो जाएगा। लेकिन ध्यान रखने वाली बात यह है कि जो पैसे सिक्योरिटी प्रीमियम के हैं ये पैसे तो मैं पहले से ही एक्स्ट्रा मांग रहा था, इसके बदले तो मैं आपको कुछ दे ही नहीं रहा था, तो इसको तो मैं फोरफीचर नहीं करूंगा। ये तो मैं पहले ही बोल के चल रहा था आपको कि दस रुपए का सामान है, हम बारह में दे रहे हैं, दो रुपए जो आप एक्स्ट्रा दोगे वो हम अपने जेब में रखेंगे। कहने का मतलब प्रीमियम का यही है। तो यानी ये दो रुपए तो फोरफीचर मैं करूंगा नहीं, क्योंकि ये पहले से ही मेरा था, तो मैं अपने पैसे को कैसे फोरफीचर कर लूं। अब फोरफीचर जो होगा ओनली ये वाला अमाउंट होगा और ये वाला अमाउंट होगा। तो शेयर फोरफीचर में कितना जाएगा, दो और तीन पांच, दैट इज हंड्रेड इंटू में फाइव, ये कितना चला जाएगा हमारा पांच सौ रुपए। अब जहां जहां फेल हुआ है उसके लिए क्या शब्द यूज करेंगे हम, कॉल्स इन एरियर। कितने हो गए कॉल्स इन एरियर में, तीन और दो पांच, दैट इज हमारा पांच सौ रुपए। लो जी फोरफीचर का हो गया। इस एंट्री में क्या सीखा कि सिक्योरिटी प्रीमियम का पैसा फोरफीचर नहीं किया जा सकता, यानी सर यहां तो प्रीमियम को नजरअंदाज कर दें, प्रीमियम को छोड़ भी दे, तो वही एंट्री बन गई है, तो कुछ तो इसमें एक्स्ट्रा है नहीं। बताइए पहले इसमें कोई डाउट? सर रीइशू, रीइशू की बात अभी बिल्कुल कर ही नहीं रहे, पहले हम फोरफीचर सीखेंगे, फिर जब फोरफीचर क्लियर हो जाएगा तो एक बार में रीइशू और कैपिटल रिजर्व निकालना सीख लेंगे। यहां तक क्लियर है? आगे देखें, अगर मैं आगे लेके चलूं इस एग्जांपल को, थोड़ा सा बस चेंज करूंगा, मैं सेम एग्जांपल रखना चाहता हूं, ठीक है ना, ताकि दिक्कत ना हो। अगर मैं सेम एग्जांपल रखूं आगे, चलिए मैं थोड़ा क्या चेंज करूं, अगर मान लो थोड़ा सा चेंज करते हैं, यहाँ पे हम कर देते हैं पांच ही वही है और यहाँ तीन है। यहाँ पे प्रीमियम मैं बता रहा हूँ क्योंकि यहाँ के लिए क्वेश्चंस बता रहा है, तो इसका मतलब मान के चलो क्वेश्चन बता रहा है आपको ये। और यहाँ share capital कितना हो गया, वन रुपीज हो गया। समझ रहे हो बात को? अब मेरे इस वाले क्वेश्चंस के अंदर क्या चेंजेस आएगा, चेंजेस ये है कि जो मिस्टर राम है वो जो फेल हुआ है वो कहीं और हुआ है, that is इसने इन्होंने ये भी पेमेंट दे दिया और यहाँ पे वो फेल हो गए, तो टू बी कंटिन्यू यहाँ भी फेल होंगे और टू बी कंटिन्यू यहाँ भी फेल होंगे, मतलब कंटिन्यूसली फेल होते गए आगे तक, ठीक है ना। तो अगर ऐसा सिचुएशन आया तो हम करेंगे सबसे पहले sir equity share capital account debit. आप मुझे ये बताइए कि इक्विटी शेयर में पूरे कितने जाएंगे हमारे, दस इंटू में सौ यानी एक हजार। अब शेयर फोरफीचर कितने करेंगे, क्लियरली पता चल रहा होगा आपको, जितने दिए वो फोरफीचर करेंगे, that is दो रुपए, तो दो इंटू में सौ, तो यानी दो सौ। अब बात आ गई कॉल्स इन एरियर की, कॉल्स इन एरियर तो कितना जाएगा हमारा, पांच रुपए ये नहीं दिया, तीन रुपए ये नहीं दिया और दो रुपए ये नहीं दिया। एक बार फटाफट से बेसिक एंट्री पे ध्यान देना, हमने क्या करा होगा सर, आ, पहले एंट्री करा होगा बैंक टू शेयर एप्लीकेशन, फिर करा होगा share application to equity share capital, फिर क्या करा होगा हमने share allotment to equity share capital, फिर क्या करा होगा हमने बैंक टू शेयर अलॉटमेंट, फिर क्या किया होगा हमने, हमारे पास वैसे इसका पैसा तो आया नहीं, बैंक नहीं करा होगा, यहाँ करा होगा कॉल्स इन एरियर मान लो, ठीक है। फर्स्ट कॉल पे क्या करा होगा, share first call to equity share capital और टू सिक्योरिटी प्रीमियम। फिर हमारे पास बैंक में पैसा नहीं आया होगा, कॉल्स इन एरियर कितना किया होगा कॉल्स इन एरियर, एक बार फटाफट से बता दो कितना किया होगा, तीन सौ किया होगा कॉल्स इन एरियर, है ना, तीन सौ किया होगा। इसके बाद हम फाइनल कॉल की एंट्री मानेंगे, वो करेंगे। तो अब मैंने सिंपल सी बात करा, जितनी बार कैपिटल दिया डेबिट कर दियो, तो सब आप गिन लो तो दस ही है। लेकिन एक बार आप कॉल्स इन एरियर देखो तो तीन रुपए यहाँ, तीन सौ यहाँ, और यहाँ पे कितने हैं अलॉटमेंट के टाइम पे पाँच सौ, कितने हो गए, और फाइनल कॉल पे कितने होंगे दो सौ, तो कितने हो गए, तो ये तो मैच नहीं हुआ। अब ध्यान देना कि आपने यहाँ पे सिक्योरिटी प्रीमियम क्रेडिट किया था, क्या इसका पैसा मिला?
वो तो फेल हो गया तो उसने नहीं दिया, लेकिन आप तो ये मान के चल बैठे हो कि ये इनकम मिल चुका है हमें, तो अब इस एंट्री को रेक्टिफाई करना पड़ेगा। ये आपने गलत एंट्री क्रेडिट कर दिया, क्योंकि आपको एंट्री गलत नहीं है, एंट्री ठीक है, लेकिन आपका अंदाजा फेल हो गया कि आपको पैसा ये मिल जाएगा, लेकिन नहीं मिला। तो अब इसको हमें रिवर्स करके ठीक करना होगा। तो अब यहाँ पे सिक्योरिटी प्रीमियम अकाउंट डेबिट आ जाएगा, दैट इज एक हजार। ये देखिए, अच्छा दो सौ, हाँ दो रुपए का है ना, दो सौ, और ये लिख देते हैं दो इंटू में सौ, ठीक है, थोड़ा इसको गैप दे देते हैं। चलिए बताइए इसमें और पिछले में फर्क नजर आया आपको? यानी इस वाले में सर वो प्रीमियम को देने में फेल हो गया तो प्रीमियम डेबिट हो गया, समझ रहे हो, प्रीमियम देने में फेल हो गया तो इसलिए प्रीमियम डेबिट हो गया। अगर प्रीमियम को दे देता तो पिछले वाले क्वेश्चन में फेल कहाँ हुआ था, प्रीमियम के, तो प्रीमियम को दे देता तो प्रीमियम का क्वेश्चन से कोई लेना देना नहीं था। जब प्रीमियम पे वो फेल होगा तो प्रीमियम भी शेयर फोरफीचर की एंट्री में इन्वॉल्व होगा। कौन सा लास्ट कॉल्स इन एरियर कितने हो गए, हजार, क्योंकि इसने ये भी नहीं दिया, पांच तीन आठ और दो दस, तो टोटल हजार रुपए नहीं दिए, क्योंकि हर बार मैंने calls in arrear debit, calls in arrear debit, calls in arrear debit entry किया होगा, जैसे कि मैं यहाँ करता जा रहा हूँ, ठीक है। सेम इसी को एक और एग्जांपल लेके चलते हैं। चलिए मैं सेम एग्जांपल रखना चाह रहा हूं, ठीक है, बस मैं बदलाव ये करना चाहता हूं कि ये व्यक्ति ना फेल यहीं हुआ, ठीक है, फेल कहाँ हुआ, यहां पे हुआ, इसके बाद हमने इससे कॉल ही नहीं किया, नॉट मेक एनी कॉल, समझ रहे हो। एक क्वेश्चन पहले भी किया था जिसके अंदर कॉल कम किया, तो इसके मतलब हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले equity share capital account debit कितना करना होगा बताओ, पहले तो ये बता दो मुझे कितना करना होगा, क्योंकि पांच और दो सात, यानी सौ इंटू में सात सौ। अब बताओ टू शेयर फोर फीचर कितना करेंगे, सौ इंटू में दो, दो सौ। और बताओ टू कॉल्स इन एरियर कितना होगा, पाँच सौ रुपये। क्या सिक्योरिटी प्रीमियम आना चाहिए यहाँ पे, क्योंकि इसके नाम से प्रीमियम तो क्रेडिट हमने किया ही नहीं होगा, क्योंकि आगे तो हम मांगा ही नहीं हमने इससे। समझ में आई बात आपको? एक और एग्जांपल देखें।
देखिए एक और एग्जांपल, ठीक है। अब मैं क्या करने जा रहा हूँ, बस थोड़े थोड़े से वेरिएशन है और यही क्वेश्चंस के बीच में आते हैं और बच्चे बोलते हैं सर ये ऐसा होगा तो क्या करें, वैसा होगा तो क्या करें। इन सभी को अगर आप केस बना के लिख लो तो कभी दिक्कत ही नहीं आए आपको। ये दो है और ये एक है। राम जो शेयर होल्डर है उसने, कंपनी ने उससे ये भी मांगा और ये भी मांगा, ये यहाँ पे फेल हो गया, ठीक है। इसके बाद कंपनी ने क्रॉस लगा दिया कि भैया हम अब तुमसे पैसे नहीं मांगेंगे, समझ रहे हो बात। अब बताओ इक्विटी share capital कितने होंगे, क्योंकि प्रीमियम तो जोड़ेंगे नहीं, तीन और पाँच और दो सात और एक आठ, यानी आठ इंटू में सौ। क्या सिक्योरिटी प्रीमियम डेबिट होना चाहिए? होना चाहिए, क्योंकि इसके नाम से प्रीमियम तो करा था तो डेबिट होना चाहिए। तो सिक्योरिटी प्रीमियम अकाउंट डेबिट कितने रुपए होंगे, दो इंटू में सौ, यानी सर दो सौ। अब बताओ शेयर फोरफीचर में कितने होंगे, पाँच और दो तो सात इंटू में सौ, यानी दैट इज सात सौ। अब कॉल्स इन एरियर बता दो, calls in arrear that is तीन सौ। तो अगर मैं इसको ध्यान से देखूँ, अगर मैं ध्यान से सोचूं इसको, तो सर शेयर सिक्योरिटी प्रीमियम में देखा जाए तो तीन पार्ट बन गए। मैं तीन पार्ट में ही बांट देता हूं। एक व्हेन प्रीमियम अमाउंट पेड, पहला केस करवाया था, क्या करवाया था, प्रीमियम का पैसा उसने दे दिया और फेल आगे हुआ, ठीक है। तो ऐसे सिचुएशन में हमें क्या सिक्योरिटी प्रीमियम एंट्री में शो करना है, तो no security premium show in share forfeiture entry. अपने लैंग्वेज में आप जैसे भी लगता कंफर्टेबल, मैं तो एक चार्ट बना के दिखा रहा हूँ। सर दूसरा case, when security premium entry not call. तीसरा केस देखिए, जब सिक्योरिटी प्रीमियम का हमने कॉल ही नहीं किया, यहीं पे फोरफीचर कर लिया। नहीं, तीसरा केस कहाँ गया, ये केस नंबर वन, इसकी मैं बात कर रहा हूँ। चलो, जब अगर हम मांगे ही ना सिक्योरिटी प्रीमियम तो क्या होगा सर, उस केस को मैं आगे पीछे कर दूँगा अभी। तो ऐसे सिचुएशन में होगा, यहाँ पे भी सिक्योरिटी प्रीमियम की एंट्री ही नहीं मांगी तो सेम आ जाएगा हमारा, सिक्योरिटी प्रीमियम का कुछ भी करने की जरूरत नहीं होगी। हाँ, अब ये होगा When share holder not paid security premium amount, जब share holder security premium amount ना दे, premium not paid and call by company, और कंपनी ने कॉल भी किया था, तो वहाँ पे सिक्योरिटी premium डेबिट हो जाएगा। ठीक है, वहाँ सिक्योरिटी premium क्या हो जाएगा, डेबिट हो जाएगा। और कॉल्स इन एरियर के अंदर सिक्योरिटी premium के अमाउंट को जोड़ के मांगा जाएगा, लेकिन share capital के अंदर सिक्योरिटी premium का अमाउंट कभी भी नहीं जुड़ेगा। ये तीन केसेस थे, आप ये देख लीजिए। पहला केस ये था और दूसरे में फेल हो गया, इसको दूसरा केस कर देते हैं। ठीक है, दूसरा केस ये था, तीसरा केस जब वहाँ पे फेल हो गया मांगने के बाद, और उसके बाद भी हमने एक फेल कर दिया मांग। किसी को यहाँ तक डाउट है? यहाँ तक किसी को डाउट बताइए, यहाँ तक क्लियर है? तो हमने क्या करा सर, शेयर फोरफीचर का एक बेसिक सा एंट्री कर लिया। शेयर फोरफीचर कितने तरीके से हो सकते हैं, दो तरीके के यहाँ देखने को मिल सकते हैं। एक हमारा हो सकता है जब पार पे इशू किया गया हो, दूसरा क्या हो सकता है जब इशू किस पे किया गया हो, premium पे। पार वाले केस की बात करें तो हमारी एंट्री बेसिक जो बनती है, equity share capital account debit to share forfeiture to calls in arrear. इसमें premium का कोई इन्वॉल्व नहीं होता है। share capital में उतना ही अमाउंट जाएगा जितना कंपनी ने कॉल किया है, फोरफीचर में उतना ही जाएगा जितना शेयर होल्डर ने पे किया है, और कॉल्स इन एरियर में जितना पे नहीं किया है। आगे अगर हम ध्यान से देखें तो इसके कुछ एक और दो केस हमने कर लिए थे, इसमें भी किसी को डाउट नहीं होना चाहिए। और इसके अंदर एक कॉल कंपनी ने नहीं मांगा तो कॉल्ड अप मैंने किससे share capital डेबिट करा यहाँ पे, सात रुपए से। यहाँ तक क्लियर है? ये क्वेश्चन बुक का देख लिया।